Hi everyone, welcome back to my channel. तो देखिए, आप लोगों ने हज़ार तरीके की रेमेडीज़ ट्राई कर ली हैं अब तक, लेकिन चेहरे पे ग्लो एक नाम के लिए नहीं आ रहा है। और देखिए, ना तो चेहरे पे ग्लो आ रहा है और ना ही चेहरे की रंगत बढ़ रही है। चेहरा बिल्कुल डल लग रहा है सो अलग से। कोई बात नहीं जी, मैं आप लोगों के साथ हूँ और मैं आपके चेहरे पे ग्लो ला करके ही रहूँगी, ये मेरा पूरा पक्का वादा है। तो चलिए, सबसे पहले आपको क्या करना, दिन में बस दो या तीन मिनट देने हैं और इतने से ही टाइम में आपके चेहरा बिल्कुल सूरज के जैसे चमकेगा। ये ट्रस्ट में मैं बिल्कुल कहने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन ट्रस्ट में अगर आप ये दो चार चीज़ें फॉलो करेंगे तो ये पक्के से मैं वादा कर रही हूँ कि ये आपके चेहरे पर ग्लो आएगा ही। देखिए, हमारा जो पेट है ना, उसका डायरेक्ट कनेक्शन आपकी हेल्थ और स्किन से भी होता है। जी हाँ, देखिए अगर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो आपका चेहरा डल दिखाएगा ही दिखाएगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो अपनी डाइट को मेंटेन करके रखना है। तो एक अच्छी डाइट लेनी है, जितनी भी अच्छी वेजिटेबल्स होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, वो अपने डाइट में शामिल कीजिए। और बाहर की जो चीज़ें होती हैं ना, जो अनडाइजेस्टेड होती हैं, उनको छोड़ दीजिए। साथ ही साथ खूब अच्छे से शेक पीजिए, पानी बहुत अच्छे से पीना है। इसके अलावा जो मैं करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, मैं लेना पसंद करती हूँ यहाँ पे सीड्स, क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होता है और अगर आपके बॉडी के अंदर फाइबर की कमी नहीं होगी तो कॉन्स्टिपेशन होगा ही नहीं। सीड्स को खाने का सबसे अच्छा टाइम होता है दोपहर का समय। अगर आप दोपहर के समय में सीड्स खा लेते हैं, या तो सिंपल ऐसे ही खा लीजिए, नहीं तो आप कोई भी अगर स्मूथी या शेक बना रहे हैं तो उसमें डाल दीजिए। आप देखेंगे आपके चेहरे पर ज़बरदस्त ग्लो आएगा, ये मैं पक्का कह रही हूँ। योगा और एक्सरसाइज का बहुत इम्पैक्ट पड़ता है आपके चेहरे के ग्लो पर, और उनमें योगा में से सबसे अच्छा होता है सर शीर्षासन, जो कि अभी आप वीडियो में देख रहे हैं। इसमें सर नीचे की तरफ और पैर ऊपर की तरफ होता है। हर किसी पे नहीं हो पाता, तो आप अगर दोनों पैर नहीं कर सकते तो एक पैर का यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए। ये भी नहीं होता तो आप यहाँ पे पद हस्त आसन का यूज़ भी कर सकते हैं, जो कि मैं कर रही हूँ। तो मैंने सांस भरी, सांस को छोड़ते हुए आप इस पोजिशन को होल्ड कीजिए। आप यहाँ पे नॉर्मल ब्रीदिंग कर सकते हैं। एक मिनट के लिए आपको यहाँ पे स्टे करना है और उसके बाद सांस भरते हुए आप ऊपर आ जाइए। बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो सर की तरफ मूव कर होना शुरू हो जाएगा, और जब ऐसा होता है तो ऑटोमेटिकली आपके चेहरे पर ग्लो इंटरनली आना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो आप अगर ऐसा करते हैं तो एक हफ्ते के अंदर ना, मैं लिख के दे रही हूँ, आपके चेहरे पे चांदी की तरह ग्लो आ जाएगा। ये ट्रस्ट मी, आपसे करके देखिए। अब एक एक्सरसाइज बता रही हूँ, फेस योगा है ये। आपको अपने चेहरे मुंह के अंदर अच्छे से हवा फिल कर लेनी है और दूसरे हाथ से अच्छी तरीके से इसको टैप करना है। ये चीज़ आपको पूरे दिन में एक बार करनी है और कितनी देर के लिए, बस एक मिनट के लिए, केवल एक मिनट देना है आपको। और इस तरीके से अगर आप योगा करते हैं और एक्सरसाइज करते हैं अपने फेस के लिए तो आपके चेहरे पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। चेहरे पे ना आप देखेंगे ब्लड सर्कुलेशन एक झंझनाहट सी फील होगी। इसके बाद जब भी आप अपना फेस वॉश करते हैं तो चेहरे में, मुंह के अंदर हवा भर लीजिए और उसके बाद अपने चेहरे को वॉश कीजिए।
ये बहुत लग, देखने में बहुत छोटा लग रहा है लेकिन बहुत अच्छा है, ट्राई ज़रूर करके देखना। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। देखिए अगर glowing skin आपको चाहिए तो समझ लीजिए हाइड्रेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए आपको पीना है पानी। और आजकल तो वैसे भी गर्मी का सीज़न है और इसमें मटके का पानी <laughs> अगर आपको मिल जाए तो इससे अच्छी चीज़ कुछ हो ही नहीं सकती। ट्रस्ट में एक तो मिट्टी की इतनी अच्छी खुशबू आती है, वो सब चीज़ें अलग हैं, लेकिन आपको पानी ज़रूर पीना चाहिए। डिफरेंट तरीके से आप ये पानी पी सकते हैं। देखिए मैं बात कर रही हूँ डिटॉक्स वाटर के बारे में। इससे फ़ायदा क्या होता है, देखिए पानी तो हम पी ही रहे हैं, इसके साथ में हम जो भी चीज़ इसके अंदर ऐड करते हैं ना उसके फ़ायदे और हमें अलग से मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे पुदीने के पत्ते ऐड कर दिए हैं और पुदीने के पत्ते ना कॉन्स्टिपेशन को बहुत अच्छे से दूर करते हैं। तो जो मैंने पहला पॉइंट बताया था ना कि आपके चेहरे पर अगर ग्लो नहीं आ रहा है तो कॉन्स्टिपेशन को दूर करो, तो ये प्रॉब्लम है तो पुदीने के पत्ते के साथ ना आप यहाँ पे चिया सीड और ऐड कर लीजिए, बहुत फ़ायदा मिलेगा। अब प्रॉब्लम ये है कि ये पानी हम लोग पी रहे हैं, ये हमारी बॉडी के सेल्स के अंदर जा भी रहा है या फिर हम सीधा वॉशरूम के अंदर ही इसको निकाल के आ रहे हैं और इसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, हमारे चेहरे पे ग्लो आ ही नहीं रहा। तो मैं आज आपको एक बहुत अच्छा सा की पॉइंट बता रही हूँ। आपको क्या करना है, सुबह के समय जब हम मॉर्निंग ड्रिंक लेते हैं तो आपको लेना है गर्म पानी और इस गर्म पानी में आधे चम्मच के करीब आपको पिंक सॉल्ट ऐड करना है। ध्यान से सुनिए, नॉर्मल वाइट सॉल्ट ऐड नहीं करना, पिंक सॉल्ट ऐड करना है, यानी कि जिसे हम काला नमक कहते हैं, वो ही आपको इसके अंदर ऐड करना है। मिक्स कीजिए और आप इसको लेना स्टार्ट कीजिए। इसका फ़ायदा क्या होगा कि जो पानी अगर सीधा वॉशरूम में जा रहा है, हमारी बॉडी उसको अब्जॉर्व ही नहीं कर रही है ना, तो कोई फ़ायदा नहीं है। इससे क्या होगा, जो आपकी बॉडी के सेल्स हैं ना, वो पानी को अब्जॉर्व करना स्टार्ट कर देंगे और चेहरे पे ज़बरदस्त ग्लो आएगा। ये करके देख लो, अगर आपके चेहरे पे ग्लो नहीं है ना तो ये ज़रूर ट्राई कर। अच्छा, शुरुआत में थोड़ा सा मुश्किल होता है कि हम नमक का पानी पिए, तो छोटा कप ट्राई कीजिए, ठीक है, इससे काम चल जाएगा। चलिए अब मैं आप लोगों के बताती हूँ कि आप अपने चेहरे पर क्या लगा सकते हैं। छोटी-छोटी चीज़ हैं, दो-दो मिनट का वक्त लेंगी, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगी। सबसे पहले तो है टमाटर, बेसिकली टैनिंग को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। साथ ही है ये आलू, जो कि आपकी स्किन को ब्राइट करने में, उसको वाइटन अप करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की तरफ आ गई है तो खीरे का यूज़ कीजिए, क्योंकि ये स्किन को हाइड्रेट रखता है और साथ ही साथ चेहरे को एकदम अच्छा वाला ग्लो देता है। तो ये ची-, तीन चीज़ ऐसी हैं, एवरग्रीन है, आप किसी भी मौसम में इसको ट्राई कर सकते हैं। लेकिन ये तीन चीज़ों से ना हम एक फेस पैक भी बताएंगे, क्योंकि मेरी वीडियो में अगर आप आए हैं और फेस पैक ना जानो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ये तीनों ही चीज़ ना हम क्या करते हैं, मिक्सी जार में डाल लेते हैं, यानी कि खीरा, टमाटर और आलू, और इनको पीस करके एक पेस्ट बना के तैयार कर देते हैं। इसके अंदर आप दो तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी टैनिंग बहुत ज़्यादा है तो आप यहाँ पे ऑरेंज पील पाउडर का यूज़ कीजिए, और अगर आपके चेहरे पे ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा कम है तो चंदन पाउडर का यूज़ कीजिए। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे चंदन पाउडर यूज़ कर रही हूँ, तो एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं चंदन पाउडर ऐड कर दूँगी। सिंपल हमारा जो मास्क है वो बनके तैयार हो गया है। इतना आसान है। देखिए कितनी बार ना ज़रूरी नहीं है आपको दस बारह चीज़ों को ऐड करना, ये कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को ऐड करना कि हमें बाज़ार में मिल नहीं रही है तो हम कैसे करें और ये फेस पैक नहीं बनाया जा रहा। हर चीज़ का सॉल्यूशन है।
हर चीज़ मिल जाएगी। तो बस ये आपको अपने चेहरे पर लगाना है। और ट्रस्ट मी ये दो चार चीज़ें हैं, कितना देर ले रही है, चार तीन या चार मिनट आपके पूरे दिन में लेती है। हमेशा ये ये कुछ जो बातें हैं ना, इनको ध्यान में रखो और अपने चेहरे पे ज़बरदस्त ग्लो को फील करो। एक हफ्ते के अंदर, एक हफ्ते के अंदर मैं कह रही हूँ, ग्लो आकर के ही रहेगा आपके चेहरे पे। अरे करके तो देखो भाई। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इसके अलावा और कोई वीडियो बनवानी तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। तो चलिए अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक ये बराबर में जो दो वीडियो दिख रही हैं ये ज़रूर देखें।